अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नहीं हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको हमेशा फ्री में मिलती मिलती रहे। तो साथियों, आज के वीडियो में दोस्तों सबसे पहली जो खबर साथियों कतर से जो आ रही है वो इंडिया और कतर के बीच में आ रही है। तो साथियों, जैसा कि आप लोगों को मैंने लगभग दो दिन पहले ये बताया था कि इंडिया के जो वाइस प्रेसिडेंट है वो कतर पहुंचे थे, जिन्हें खुद कतर के फॉरेन मिनिस्टर ने वहां पे रिसीव करने गए और वहाँ पे दोस्तों उन उन मिनिस्टरों के बीच में, कतर के बीच में और इंडिया के बीच में बहुत सारे एग्रीमेंट को लेकर वहाँ पे साइन भी किया गया है। तो खबर दोस्तों ये है, India vice president launch India Qatar startup bridge. तो साथियों, इंडिया के जो प्राइम मिनिस्टर है जिनका नाम है एम वेंकटेश नायडू, उनके तरफ से दोस्तों वहाँ के जो हाइनेस है फादर अमीर शेख हमीद बिन अम खाली तरफ से, वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर है शेख खलीफा अब्दुल अजीज़ अल थानी तरफ से, दोनों के बीच दोस्तों एक वहाँ पे इंडिया कतर स्टार्टअप ब्रिज को वहाँ पे लॉन्च किया गया। अब साथियों, कतर स्टा, इंडिया कतर स्टार्टअप जो ब्रिज है दोस्तों, एक तरह का दो इंडिया और कतर के बीच में एक तरह का दोस्तों इस्टेब्लिशमेंट होगा जो वर्करों को लेकर होगा। तो दोस्तों इसके बारे में तफसील से मैं दोस्तों कल के दिन पढ़ के ये वीडियो को पूरे डिटेल में बताऊंगा तो ये आखिर क्या है। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों वो नारकोटिक डिपार्टमेंट की तरफ से आ रही है। तो air cargo and private airport custom and postal custom department की तरफ से लगभग वहाँ पे बीस हज़ार छः सौ सड़सठ कैप्टागिन कैप्टागन नारकोटो पिल्स को वहाँ पे जब्त किया गया है कस्टम कस्टम डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट की तरफ से। तो ये सभी का सभी दोस्तों वीडियो के स्क्रीन पे फोटो आप जो देख रहे हैं ये नारकोटिक सब्सटेंस दोस्तों, ये कैप्टागन एक तरह का ये कैप्सूल होता है, टैबलेट होता है जो कि वहाँ पे इस्तेमाल करना, खाना या फिर वहाँ पे ले जाना ये इलीगल माना जाता है। तो दोस्तों फिलहाल इसे जब्त कर लिया गया है, जो कि एक दोस्तों शिपमेंट में एक महिला के द्वारा एक बैग के अंदर छुपा के लाया जा रहा था। इस महिला को भी गिरफ्तार कर लिया गया और उस शख्स और महिला पर कानूनी कार्रवाई करके उन्हें डिपोर्ट कर दिया जाएगा। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है दोस्तों वो इंडिया से आ रही है। तो साथियों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि कतर के नुपुर शर्मा बीजेपी की जो प्रवक्ता है उनके तरफ से वहाँ पे आपत्तिजनक पोस्ट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में करने की वजह से पूरी दुनिया में मुस्लिम कंट्रियों ने विरोध करना स्टार्ट कर दिया था। तो दोस्तों फिर से एक नई कंट्री ने आज के दिन फिर से विरोध किया है जो है लीबिया। तो लीबिया की तरफ से दोस्तों आज के दिन एक ट्वीट करके बोला गया, consulting what the media official in the ruling party in India made insulting statement Prophet Muhammad, peace and blessing be upon him. तो इसको लेकर दोस्तों उनके द्वारा भी वहाँ पे विरोध जताया गया लीबिया के तरफ से। लगभग अब 12 से 14 कंट्री जो है पूरी दुनिया में अब तक इसका विरोध कर सक कर चुके हैं। और आपको बता दूं साथियों, कतर में, कुवैत में वहाँ पे जितने भी इंडिया की सामान जो है वो फिलहाल वहाँ पे बाइकआउट किया जा रहा है और वहाँ पे नुपुर शर्मा को वहाँ पे सज़ा देने की मांग की जा रही है। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो है थोड़ा तो बहुत ही दर्दनाक खबर है साथियों, जो कि बांग्लादेशी भाई यदि आप कतर में काम करते हो तो आपके लिए बहुत ही बुरी खबर है। तो साथियों खबर ये है कि बांग्लादेश में केमिकल फैक्ट्री में एक केमिकल दोस्तों फैक्ट्री में वहाँ पे एक्सप्लोजन हुआ, धमाका हुआ, जिसके वजह से लगभग उनचास लोग उसमें धमाके के दौरान मारे गए और लगभग 300 से ज़्यादा लोग वहाँ पे घायल है, इंजर्ड है और काफ़ी लोग ऐसे हैं जो अभी भी काफ़ी सीरियस हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही बड़ी घटना घटी है बांग्लादेश में। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो है साथियों, इंडिया के बॉलीवुड स्टार हैं सलमान खान, उनके जो पिता हैं सलीम खान, उनको उनको दोस्तों वहाँ पे एक लेटर भेजा गया है जो कि उनको जान से मारने की धमकी दी गई है। जिसके बाद दोस्तों बांद्रा पुलिस स्टेशन में जाके सलमान खान के द्वारा और सलीम खान के द्वारा वहाँ पे एफआईआर लिखवाया गया है अननोन पर्सन को लेकर उन्हें मारने की धमकियाँ दी जा रही है। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है म्यूनसिपैलिटी की तरफ से आ रही है। तो साथियों अलवकरा म्यूनसिपैलिटी की तरफ से अलवकरा जो बीच है वहाँ पे सफाई का दोस्तों एक कैंपेन चलाया गया, कार्यक्रम रखा गया, जिनमें से लगभग 150 वॉलंटियर इसमें पार्टिसिपेट किए हैं और साफ सफाई करके बीच को सफा किए हैं। तो ये कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी जो कि कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पे। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।